कहाँ तो उड़ीसा को पूरे देश को नंबर वन होना चाहिए था। मैं जब यहाँ हूँ तो मुझे एक दुख की बात है, उड़ीसा में हूँ। उड़ीसा में मैं जितना भी कई बार गया हूँ तो मैंने देखा है कि ईश्वर ने हमें बहुत पानी दिया उड़ीसा में। यहाँ लेक हैं, यहाँ डैम है, यहाँ पॉन्ड्स हैं, यहाँ रिवर है और कई हजार किलोमीटर की सी कोस्ट है उड़ीसा के पास, चारों तरफ ग्रीनरी भी है। तो ये कह सकते हैं फिशरी के लिए जो बिल्कुल अच्छा माहौल वातावरण है वो उड़ीसा के अंदर है और उड़ीसा को टॉप में होना चाहिए था फिशरी के। लेकिन दुख की बात है कि आज आप सीड तो मंगाते हैं बंगाल से और फिश मंगाते हैं आंध्रा और Telangana से। ये मेरे लिए बड़े दुख की बात है। आप पद्मश्री है इस सेक्टर में, लेकिन ये कहाँ तो उड़ीसा को पूरे देश को नंबर वन होना चाहिए था। पूरे देश में अगर किसी स्टेट को चाहिए फिश तो उड़ीसा से मंगाए, और कहाँ उड़ीसा अपने लायक भी फिश पैदा नहीं करता, उड़ीसा बाहर से मंगाता है। ये एक सोचने की बात है और यहाँ की प्रदेश सरकार को इस पर विचार करना चाहिए कि ब्लू रिवोल्यूशन हम लेकर आए और अब प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना लेकर आए और ये सेक्टर इतनी बड़ी ग्रोथ कर रहा है, तो इस सेक्टर में उड़ीसा पीछे क्यों है, ये सोचने की बात है और उसमें सोच के साथ हमें आगे बढ़ना चाहिए। बीस हजार करोड़ की प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, कभी किसी ने कल्पना नहीं की होगी इस देश में कि फिशरी सेक्टर के लिए भी कोई सरकार इतने संसाधन जुटा सकती है जितने संसाधन इस सरकार ने फिशरी सेक्टर के लिए जुटाए। हो सकता है भविष्य में आंध्रा और Telangana की तरह उड़ीसा सरकार भी एग्रेसिव होकर इस सेक्टर में काम करे, तो जो एक बिल्कुल गांव में गरीब मछुआरा है या बहुत छोटा सा किसान है, वो कम से कम उसकी रोजगार भी उसे भी होगा और इससे प्रोटीन का इससे सस्ता स्रोत पूरी दुनिया में फिश से और कोई है नहीं। तो ये एक मेरे लिए भी और आप सबके लिए चिंता की बात होनी चाहिए। और ये रोजगार सबसे ज़्यादा देने वाला सेक्टर, जब Agri vikas की हम बात करें तो फिशरी सेक्टर हो सकता है। इस पर यहाँ की सरकार को मुझे लगता है फोकस करना चाहिए।